जैं हिंडियर इस्टूडेंट फेजिस टाइम के यूटूब चैनल पर आप सबका फिर से स्वागत है और इस लेक्चर में हम लोग डिल करने वाले हैं पीछ टॉपिक को जो की चैप्टर नंबर से बन साउंड से जुड़ा हुआ है हमने साउंड की प्रोपरटी पढ़ी थी साउंड की क्या प्रोपरटी पढ़ी थी वो हम आपको बता देते हैं यानि कि करेक्टरिस्टिक आप साउंड हमने पढ़ा था कि लाउडनेस है करेक्टरिस्टिक आप साउंड फिर हमने पढ़ा था कि पीछ है करेक्टरिस्टिक आप साउंड और फिर हमने पढ़ा था कि form या quality है ठीक है तो loudness तो हमने कर लिया आज के lecture में हम लुग pitch कर रहे हैं आज के lecture में क्या कर रहे है पीच कर रहे हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि sound की जो यह quality है वो क्या explain करता है तो क्या explain करता है कि pitch is that characteristic of sound by which an acute note can be distinguished from the grab note of the same loudness and quality कराई कि एक sound है हमारे पास और suppose कर लेते हैं कि ये है एक sound और एक दूसरी sound है हमारे पास suppose कर लेते हैं ये है दूसरी sound और इन दोनों sound का क्या करना है हमें क्या देखना है कि बे फॉर्म भी same है और इनकी बे फॉर्म भी same है और amplitude भी same है amplitude same है amplitude दोनों का same है लेकिन बे वे फॉर्म भी same है यानी कि quality भी इनका same quality का मतलब है waveform quality का मतलब क्या है बेव फॉर्म तो बे भी एक ही जैसा बन रहा है यहां दोनों का बेव जोनों का एक ही जैसा बन रहा है देखो अब sinusoidal बेव है और amplitude भी सेम है फिर हम देखते हैं कि इनकी frequency में different आ रहा है दोको इनकी frequency थोड़ी सी different हो रही है इसकी यहां पर cut रहो रही है इसकी यहां आ रहा है और यह इसकी फ्रिक्वेंसी यहां आ रही है और यह यहां पर आ रहा है मतलब इसका एक rotation यहां पर आके complete हो रहा है और इसका यहीं पर complete हो रहा है और इसका यहां complete हो जा रहा है तो यह है इसकी frequency तो हम यह कहना चाहरे हैं कि कोई अगर हमारे पस grab sound हो या grab sound हो grab sound हो grab sound को हम लोग यहाँ पर grab sound को एक और नाम से भी जानते हैं जिसको हम लोग flat sound बोलते हैं flat sound हो ठीक है और या हम note कहेंगे इसको flat sound या note बोलेंगे हम आपको यह भी बताएंगे कि note क्या होता है अभी आगे बताएंगे note क्या होता है तो हमारे पास एक sound grab है और एक sound हमारे पास क्या है दूसरी sound हमारे पास क्या है हमारे पास दूसरी sound जो है वो shrill है क्या है shrill sound है या shrill note है ठीक है shrill note है या हम कह सकते है कि acute note है acute note है ठीक है acute note है तो इन दोनों में जो difference होगा वो difference कौन बताएगा वो इन दोनों में desteăng civility, या दोनों में बेबिन्यता, दोनों का अलग-अलग sound है, यह कौन بتाता है? ये बताता है Pitch. कौन बताता है पिच बताता है या हम कह सकते हैं कि हम Pitch को जिस टर्म में major करते हैं यानि कि Pitch is same frequency के तो नहीं है लेकिन हम ऐसा कह सकते हैं कि Pitch को frequency से associate करते हैं तो ये कौन बताएगा frequency या पीच बताएगा ठीक है तो मैंने definition लिख दिया है कि Pitch is that characteristics of sound sound की वह characteristic है पीछ जो किसी acute note और और क्या है grab note के बीच में क्या बताएगा distinguish करेगा उसमें difference बताएगा बिभेद करेगा उनमें दोनों में क्या करेगा बिभेद करेगा या difference बताएगा कि यह दोनों sound क्या है different है ठीक है दोनों अलग-अलग sound है यह अब एक चीज आपको बता द है note समझो क्या है note क्या है in music music में कराय कि note is a sound made by the mixing multiple frequency जैसे कोई music में कोई sound निकलता है तो सारे गामा ऐसे निकलता है सारे गामा पाधानी तो इनके mixture निकलते है different frequency के यह word है इनके क्या निकलते है mixtures निकलते हैं तो multiple frequency के mixtures को हम क्या बोलते है note बोलते हैं क्या बोलते हैं उसको note बोलते हैं लेकिन अगर कहीं किसी musical instrument से केवल एक ही word निकल रहा हो सा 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 एक ही word निकल रहा हो क्यों एक ही single frequency का word निकल रहा हो तो हम इसे क्या बोलेंगे note इसको क्या बोलेंगे इसको tone बोलेंगे इसको क्या बोलेंगे tone बोलेंगे याद रखना कि note और tone हमने अभी आपको शुरुवात में ही बताय था कि आपको note भी बताएंगे और tone भी बताएंगे कि tone किसको बोलते हैं और note किसको बोलते हैं the mixture of the multiple frequency is called note and the single frequency is called tone जैसे example की तोर पर मैं आपको कहूँ कि for example music is a note music क्या है note है लेकिन कोई person अगर बोल रहा है तो उसका क्या है वो tone है अब कोई person बोलेगा तो क्या वो different frequency में बात करेगा आज हमताब बच्चन के वाज में बात कर रहा है कल संजैता तो बन जाएगा अगले दिन सलमान खान और अगले दिन सहरुक खान बन जाएगा तो अलग-अलग frequency में वो बात कर भी लेगा तो कितनी देर कर लेगा क्या lifetime बात करेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट दो मिनट बात करेगा लेकिन उसकी साधारण बोल चाल जो जीवन में है न वो अपने नेचरल फिर्क्वेंसी पर ही करेगा तो एक परसन की जो वाइस होती है वो टोन होती है लेकिन किसी मुजिकल इंस्टुमेंट का जो मल्टीपिल कॉंबिनेशन अब दा मल्टीपिल फिर्क्वेंसी होती है वो नोट कहलाता है ठीक है तो याद रखना अब मैं बहुत ही इंपोर्टन बात आपको और एक बात आऊंगा जो क्या है कि जो पिच वर्ड है या जो हम कह सकते हैं कि पीच या स्रिलनेस है न ये खासकर म्यूजिकल साउंड के लिए कंसीडर किया जाता है यह बात भी आप याद रखना ठीक है तो पीच साणर्ण के लिए पीच ही buds के जाता है या उसी के लिए इसको एंट्रोडिश्ट किया गया है ठीक है पेटर और एक बात इससे जुड़ी और एक बात मैं बता दू आपको कि each musical note है जा definite frequency हर एक musical note का definite frequency भी होती है तो यह दोनों बाते हमने आपको लिख दिया कि each musical note है जा definite pitch या आप frequency भी लिख सकते हैं ठीक है frequency आप frequency लिख देते हैं frequency भी लिख सकते हैं ठीक है तो मैंने दो बहुत important बात आपको बताएं यह आप अपने दिमाग में रखे था पेटे कि pitch is considered only in the reference to the musical instrument musical instrument के लिए ही pitch को defined किया गया है और each musical note है जा definite pitch और हर एक musical note के पास definite pitch होती है और note क्या होता है मैंने आपको बता दिया this is the mixture of multiple frequencies called note होता है ठीक है पेटे अब यहाँ पर कुछ और बाते हम लोग कर लेते हैं कि अगर किसी की pitch बहुत high है क्या है अगर किसी की pitch बहुत high है क्या है अगर किसी की pitch बहुत high है ठीक है माल लेते हैं कि if pitch is high if the pitch is high pitch is high माल लेते हैं कि pitch क्या है high है अगर pitch high है तो इसका यह मतलब है कि sound हमारा कैसा है sound हमारा surreal है और अगर sound हमारा surreal है तो इसका मतलब वहाँ से जो आवाज आएगी न वो कैसे आएगी acute note आएगे मतलब बहुत तीबर sound आएगी वहाँ से acute note आएगे surreal का मतलब यह हो गया ठीक है और अगर मेरा कहीं पर if the pitch is low if the pitch is low अगर pitch मेरा low है कहीं कोई आवाज आ रही है और pitch वो low है तो sound is flat होगा फिर sound क्या होगा वहाँ पर flat होगा sound is flat अगर flat है तो इसका मतलब क्या हुआ कि sound grab है sound grab है अब एक चीज़ और बता दू यहीं पर कि अगर pitch high है तो इसका मतलब यहां कि frequency of sound क्या होगी frequency of sound क्या होगी तो frequency of sound frequency of sound जो होगी वो क्या होगी वो high होगी और अगर मेरा कहीं पर भी जो पीछे low है यानि कि sound flat है उसकी frequency क्या होगी उसकी frequency क्या होगी इसकी frequency क्या होगी इसकी frequency क्या होगी frequency of sound क्या होगी बता दो आप frequency of sound यहां पर क्या होगी low होगी frequency of sound क्या होगी लो होगी तो ये भी आप बात याद रखना ठीक है बेटा अब मैं आपको एक चीज और बता दू और ये भी बहुत important है और आपकी society में बहुत ज़्यादा famous word है जो मैं बताने चल रहा हूँ और अक्सर आप कभी न कभी इससे deal हो जाती है कहीं न कहीं आपको सुनने में मिल जाता है तो in the case of the tape recorder अगर मैं बात करूँ in the case of tape recorder तो tape recorder जब कभी भी बज रहा हो कहीं पर DJ और रहा है कुछ भी बज रहा हो तो आपने एक चीज नोटिस किया होगा आपने नोटिस किया होगा क्या नोटिस किया होगा कि कुछ लोग बोलते होंगे कि बेस बढ़ादो इसका क्या बढ़ादो बेस बढ़ादो इसका या कुछ लोग बोलते हैं कि ट्रिबल इसका बढ़ादो क्या बढ़ादो इसका ट्रिबल इसका बढ़ादो बेस बढ़ादो क्या बोलते हैं या तो बोलते हैं बेस बढ़ा दो या तो क्या बोलते है कि टिर्बल बढ़ा दो ठीक है तो किसी चीज़ का बेस बढ़ाने का क्या मतलब है बेस बढ़ाने का क्या मतलब है कि उसकी पिछ लो है बेस बढ़ाने का मतलब क्या हुआ कि उसकी पिछ लो करो और बेस बढ़ाने का मतलब देखो मैं बलिक देता हूं कि बेस इंक्रीज करने का क्या मतलब हुआ बेस इंक्रीज करने का मतलब हुआ कि pitch low करो उसका pitch low करो pitch low करने का मतलब क्या हुआ कि frequency decrease करो उसकी क्या decrease करना है frequency decrease करो उसकी और frequency decrease करते हो और bass increase करते हो या pitch low करते हो तो grab sound सुनाई पड़ता है क्या सुनाई पड़ता है grab sound सुनाई पड़ता है और जब कभी कहता है कोई कि bass हम low करो बेस क्या करो लो करो तो बेस लो करने को हम क्या बोलते हैं टिर्बल बोलते हैं इसका ये मतलब हुआ कि हम टिर्बल बढ़ा रहे हैं इसका मतलब क्या हुआ टिर्बल इंक्रीज कर रहे हैं टिर्बल क्या कर रहे हैं इंक्रीज कर रहे हैं और टिर्बल इंक्रीज करने को क्या हो रही है increase हो रही है और frequency increase का मतलब कि sound हमारा surreal हो रहा है और sound surreal का मतलब क्या हुआ देख लो बहुत सारी connection इसमें मिल रहे हैं तो कहीं भूल न जा इसलिए हम मैंने point to point लिख दिया है आपको कि sound अगर surreal हो रही है तो इसका मतलब क्या हुआ कि acute note आपको सुनाई पढ़ेंगे acute note आपको सुनाई पढ़ेंगे और grab का मतलब आपको flat sound सुनाई पढ़ेगी मैं याद करने के लिए एक मैं जहां तक मैं समझता हूँ एक मैं आपको example के तोर पर समझाने की कोशिस करूँगा जहां तक मैं समझता हूँ अगर आप ऐसा प्सको बेश पसंधे है तो एक्चुल में मैं जहां तक समझता हूँ अपने बेश का मतलब बस अ اب इतना जब रखो बेश का मतलब यह वाला बेश है बस तो उसे से आप समझ लेना कि गाने में जो कह रहा है कि बेबी को बेश पसंद है इसका मतलब बेश को हमें बढ़ाना है और बेश को बढ़ाने का मतलब कि पिच को लो करना है पिच को क्या करना है लो करना है मतलब वो जो हेरोईन है वहाँ उसको low pitch पसंद है उसको क्या पसंद है लो पिछ पसंद है और low pitch का मतलब उसको decrease in frequency पसंद है उसे grab sound पसंद है ग्रैब साउंड किसकी निकलती है, ग्रैब साउंड मर्दों की निकलती है, मेल लोगों की निकलती है, पुरुस की निकलती है, तो उसको पुरुसों की वो ग्रैब साउंड पसंद है, समझ में आ रही होगी मेरे, I think, मैं ये सारा एक्जामपल सिर्फ समझाने के लिए आपको ले रहा हूँ अदर्वाइस मेरा यहां किसी movie का promotion या कुछ ऐसा करने का aim या कह सकते हैं extension नहीं है मैं सिर्फ समझाना चाहरा हूँ कि ऐसे गाने से जो कुछ भी आप सुनते हो तो सुनने से थोड़ा बहुत आप physics का आप approach ले सकते हो ठीक है बेटे तो इसके आगे मैं देखत तो क्या है तो bass बढ़ाने का मतलब हो गया या bass increase करने का मतलब low pitch करो और low pitch का मतलब grab sound करो आप क्या करो grab sound करो आप sound grab होना चाहिए तो यह सारी चीजे मैंने आपको समझा दी कि क्या है तो समझाने यह समझाने के बाद हम लोग next बात कर लेते हैं कि हम यहाँ पर यह थंब है ठीक है next बात कर लेते हैं तो अगर मैं यहाँ पर इतनी बातों को समझाने में मतलब successful रहा हूं तो आगे भी आप मेरी बात को पूरा का पूरा समझेंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं इसमें एक चीज़ और मैं add करना चाहूंगा और वो क्या है कि अगर मैं बहुत ही predominant बात करूं ऐसे मतलब percussion instrument की जैसे की तबला है और धोलक है इन सब की बात करूं जिसको हम ताल वाद कहते हैं जैसे हम कहें कि फिर percussion instrument जो होते हैं इंस्टूमेंट जो होते हैं instrument फिर इंस्टूमेंट फिर कशन इंस्टूमेंट होते हैं जो जैसे मैं कहूँ तबला और कौन होता है तबला निकालते हैं तो यह सारे जो यहां पर मैंने लिखर रखा है प्रिकॉसन इंस्टूमेंट ये सब की सब ग्रैब साउंड निकालते हैं ग्रैब साउंड का मेरे कहने का मतलब लो फ्रिक्वेंसी की साउंड निकालते हैं लो फ्रिक्वेंसी की साउंड निकालते हैं कौन ये प्रिकॉसन इंस्टूमेंट निकालते हैं जराते हैं और इस लिए इस इसे कुछ होता है आपको हिंदी से कोई मतलब नहीं है ठ ilzone कि प्रिकास नेolie कि मैं यह इंस्टूमेंट मुद्जारी का मतलब कैं होता है प्रिकासम में देखो यह गड़ बढ़ है kilo पी ए आर होता है प्रिकस्षन होता है प्रिकस्षन इस्टूमेंट जैसे चैला ढोलत तो यह ब्र होंड निकालता है और लोव true frequency निकालता है क्या निकालता है ये लो frequency निकालता है लेकिन जब कि अगर मैं बात करूँ अगर मैं बात करूँ किसकी बात करूँ कि ये जो हमारे musical instrument हैं लेकिन वो कैसे हैं जिसमें wire लगे हुए होते हैं क्या लगे हुए होते हैं वायर लगे हुए होते हैं या मैं बात करूँ जिसमें वो एर ब्लो करते हैं हम लोग जैसे मैं कहूँ कि फ्लूट या मैं कहूँ कि घुंगुरू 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 या इसी को हम एंकल बेल भी बोलते हैं इसी को क्या बोलते हैं एंकल बेल भी बोलते हैं एंकल बेल भी बोलते हैं ठीक है तो ऐसे इस्टूमेंट की अगर मैं बात करूँ तो यह इस्टूमेंट हमारा जो है यह टिर्वल साउंड निकालता है टिर्वल साउंड का मतलब हाई पिच का साउंड निकालता है high pitch का sound निकलता है high pitch मतलब कि इनकी जो frequency होती है वो high होती है frequency जो होती है वो high होती है frequency क्या होती है high होती है ठीक है तो यह सारी बातें हो गई तो अब pitch को आपने क्या समझा उपर इतने explanation देने के बाद तो pitch of a note depends on its frequency pitch इतने समझेने के बाद क्या निकला कि pitch of a note depends on its frequency, pitch किसके उपर depend करती है, frequency के उपर depend करता है, two notes, अब notes क्या होता है, मैंने आपको पहले भी बता दिया, notes क्या होता है, note क्या होता है, it is the mixture of the multiple frequency, multiple frequency के mixture को हम लोग note बोलते हैं, तो कह रहा है two notes sounded, sound on the same instrument, कह रहा है, एक ही instrument से हमारे पास दो sound निकल रही है, दो sound निकल रही, एक ही से दो sound निकल रही है, ठेक है, sounded on the same instrument with same amplitude, जिसका amplitude भी same है, जिसका क्या same है, amplitude भी same है, और will differ in pitch, लेकिन हम उनको कैसे differ कर सकते हैं, pitch का मतलब frequency से उनको differ कर सकते हैं, या vibration से से differ कर सकते हैं जैसे मालो कि यह हम कहें कि एक सेकंड में एक vibration किया एक vibration किया यह एक सेकंड में एक vibration किया तो यह वाली जो sound है वो एक सेकंड में आधा vibration करेगी हाफ vibration करेगी तो क्या है इसकी frequency differ है इसकी frequency और differ है मतलब दोनों की frequency क्या है differ कर रही है दोनों के frequency differ कर रही है तो हमने उपर के इस lecture में जो examples हैं ये सब examples जो कुछ भी हमने दिया इससे यही conclusion निकाला क्या conclusion निकाला कि pitch of the note depends on its frequency और if we have the two notes of the sound on the same instrument with the same amplitude what differ in the pitch when their vibration are in the different frequency इतना हमने conclusion निकाला अब इस conclusion को थोड़ा सा हम और elaborate कर रहे हैं कि किस तरीके से हम इसको समझ सकते हैं चलो हम trash करते हैं हम एक ही musical instrument से निकले हुए इन दोनों sound को trash करते हैं और कैसे trash करेंगे you know very well इससे पहले हमने lecture में बता दिया है कि हम कैसे trash कर रहे हैं तो हम trash कर रहे हैं क्या traces of two babe किसे से trash करेंगे आपको पता होना चाहिए CRO की help से कैथोड रे oxaloscope की help से हम दो sound को बजाएंगे और कैथोड रे oxaloscope के mic के पास लेकर जाएंगे वहां से sound enter करेगा और फिर y input से जुड़ा हुआ my का जितना भी sound CRO में enter करेगा वो screen पर उसका एक babe pattern बना के दे देगा तो suppose कर लेते हैं कि एक babe pattern हमारा बन गया है और कुछ ऐसे बना है कुछ ऐसे बना है और इस sound का नाम है suppose कर लेते हैं A इस sound का नाम है A और जिसकी frequency है 256 हर्ट है ठीक है और एक दूसरी हमारी sound है और इस दूसरी sound की जो amplitude है वो पहले sound के amplitude से एकदम सेम है पहले sound के amplitude से एकदम सेम है बट इसकी जो frequency है इसकी जो frequency है थोड़ा सा मैं बना लेता हूँ ऐसे अरे गड़बड हो रहा है बार बार तो हमारे पास ये जो बेव है ये भी बेव है और इसकी जो frequency है हमने किना लिया है 512 हर्ट से लिया है अब ऐसे थोड़े नहीं हो जाता है 512 हर्ट से यसे नहीं होता है तो मैं आपको इसकी डिटेल के लिए बता दू कि अपने पास एक ट्यूनिंग फॉर्क थी और एक रबर पैड था एक रबर पैड था इस रबर पैड पर इस ट्यूनिंग फॉर्क को हमने बहुत तेजी से जेंटली स्ट्राइक किया स्ट्राइक करने के बाद हम सियारो यानि आक्सलो इसकोप के माइक के पास लेकर आए तो आक्सलो इसकोप ने इस बेब को बना के दिखा दिया और जो ये ट्यूनिंग फॉर्क है उसकी फिर्क्वेंसी दोसो चपपन हाट से हैं और दूसरी इस ट्यूनिंग फॉर्क का नाम था ए और दूसरी जो हमारे पास सेकेंड ट्यूनिंग फॉर्क है उसको सेम रबर पैट पर हमने बहुत जेंटली स्ट्राइक किया strike करने के बाद हमने फिर से CR-O यानि ऑक्सलोस्कोप के माइक के पास लेकर आए फिर तो CR-O ने उस बेब को redride किया और उसका एक बेब pattern ये बना दिया और ये जो हमारे पास B वाला त्यूनिंग फॉर का है इसकी frequency हमने फाइव हंडड़ ट्वेल्ब हर्ट से लिया है किना लिया है फाइव हंड़ ट्वेल्ब हर्ट से लिया है तो आप देख रहे हैं कि काइथोर्ड रे oxaliscope ने amplitude सेम रख बनाया है amplitude दोनों का सेम है और wave form भी इनका सेम है बेब फॉर्म भी इनका सेम है बेब फॉर्म भी इनका सेम है दोनों का लेकिन आप देख रहे हैं कि इसकी जो frequency है टी टाइम में एक बार हुई माल लो ऐसे तो इसकी दो होई है वैसे मैं ये सिफ समझाने के लिए बोल रहा हूँ वैसे इसकी तो फ्रिक्वेंसी एक सेकेंड में 256 बार हो गई है और इसकी एक सेकेंड में 512 बार हो गई है बस मैं सिर्फ इसको इस दो सो चपन को एक मान रहा हूँ और पांसो बारा को दो सो चपन इंटू टू तो मैं ये देख रहा हूँ कि पांसो बारा हो रहा है तो इसको मैं क्या मान रहा हूँ वन तो ये वन इंटू टू उकर टू मिल रहा है यह नहीं कि दो accommodation यहां पर मिल रहा है मैं ऐसा सिर्व आपको समझाने की लिए बना रखा हूँ बस आइसा और कुछ नहीं है कि आप ऐसे बना लो roughly ऐसा कुछ नहीं होता है बस मैं समझा ना चाह रहा हूं आपको तो आप फ्रीक्वेंसी ही है इसकी फ्रिक्वेंसी क्या है हाई है और अगर इसकी फ्रीक्वेंसी हाई है तो Muhammad क्या है फाई है इसका मतलब यह वाली साॉंड कैसे होगी यह सिरिल होगी और यह साउंड कैसे होगी यह ग्रैब होगी इन ही किम्पैरीजन में सिरील और ग्रैब होंगे और किसी साैंड की कम्पैर avent में नहीं तो यह भी यह बात याद रखना आप ठीक है बेटे तो अगर इतनी बात हो गई है तो इस ही हेडिंग में एक चीज मैं और बात कर लूँ इक्जामपल आफ चेंज इन पीची की बात कर लेता हूँ अगर कोई इस्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट लेते हैं इस इक्जामपल में फर्स्ट इक्जामपल ले रहा हूँ मैं अगर कोई इस्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट लेते हैं इंस्ट्रूमेंट instrument लेते हैं तो string instrument में आप ऐसा भी ले सकते हैं पियानो वाइलीन गीटार सितार वगएरा आप ऐसे ले सकते हैं गीटार, सितार ऐसे आप ले सकते हैं जिसमें string लगा हुआ हो तो आप क्या देखते हैं कि उसकी जो frequency of vibration of the string है वो depend करता है कहीं न कहीं tension के ओपर और उसके thickness के ओपर तो musical instrument में जो string instrument है वो किसके ओपर depend करता है वो depends depends on the tension tension के ओपर depend करता है और thickness of string के ओपर depend करता है तो अगर मैं कहूँ कि tension जादा होगा तो frequency भी जादा होगी यह मैंने पढ़ा रखा है या हम ऐसे कहें कि radius उसका जितना कम होगा उसकी frequency भी उतनी high होगी तो उसका पिछ भी high होगा इसका भी पिछ उतनी high होगी पिछ भी इसका high होगा और अगर wire मोटा है यानि radius जादा है आर मतलब radius बेटा आर मतलब radius तो frequency low होगी frequency low होगी तो sound कैसे हो जाएगा grab हो जाएगा sound कैसा हो जाएगा grab हो जाएगा तो हम ऐसा हम यह समझ सकते हैं कि tension जादा होगा यानि कि wire दो इंड के बीच में ऐसे मालो एक मेरे पास एक musical instrument है ऐसे कुछ ऐसे यह है एक musical instrument यह ऐसे तो अगर यह दो इंड के बीच में ए और बी के बीच में यह हमारा जो metallic wire है इसमें tension जादा है तो इसकी frequency जादा होगी frequency जादा है तो pitch इसकी जादा होगी और pitch जादा है तो फिर यह sound कैसे होगी serial होगी यह sound serial होगी यह हम कह सकते हैं कि acute note बनाएगा यह acute note बनाएगा और अगर यह string lose होगी यह string lose होगी तो फिर इसमें हम grab sound पाएंगे और एक चीज़ मैं बता दूँ कि यहाँ पर जो musical instrument होते हैं इसमें length पर भी depend करती है frequency length अगर कम होगा length कम होगा तो frequency जादा होगा length जादा होगा तो frequency कम होगा तो यह भी याद रखना यह वाली जो condition है यह grab sound देगी और यह वाली condition क्या है वो serial sound देगी क्या होगी serial sound देगी तो आप इससे भी निकल सकते हैं कि serial है तो pitch high है और grab है तो pitch low है यहाँ से भी condition आप निकल सकते हैं कि musical instrument में tension ज्यादा क्यों होता है या tension कम क्यों होता है तो क्या conditions हो सकते हैं कम या ज्यादा होने पर tension कम या ज्यादा होने पर क्या conditions हो सकते हैं तो हमने आपको एक example दिया second example आप क्या लिख सकते हैं कि जैसे हम जिसमें हम एयर बलो करता है like as flute in case of flute कि अगर हम बात करें तो lower note हमको कम मिलता है lower note हमको कम मिलता है lower अगर note की बात करें तो हमको कम मिलता है अब बताओ इसको कम मिलता है जैसे मालो यह flute है यह flute है और इस flute में हम क्या करते हैं ऐसे फूग लगाते हैं तो इसमें बहुत ऐसे होल होते हैं ऐसे होल होते हैं फ्लूट में तो अगर हमको लोवर नोट मिल रहा है तो हम इतना जानते हैं कि लेंथ हमारी इंक्रीज होती है तो फ्रिक्वेंसी लो होती है और frequency low होएगी तो pitch हमारी low होएगी और pitch low होएगी तो grab sound मिलेगा हमको तो हम ये कह रहे हैं कि lower note मिल रहा है lower note का मतलब हमें low frequency की sound मिल रही है तो इसका मतलब length हमारा बढ़ा होगा तो हम क्या करते हैं अपनी उंगलियों को उंगलियों से हम ऐसे इनको बंद कर लेंगे इनको बंद कर लेंगे अब देखो effective length of the air हमारा बढ़ गया की नहीं बढ़ गया पहले यहीं से air निकल जाती तो length कुछ इतना ही रहता लेकिन दो हमने whole बंद कर लिया तो यह 11 और यह L2 length हमने क्या कर लिया बढ़ा दिया थोड़ा सा length हमने बढ़ा दिया मालो और हमको low pitch की sound चाहिए तो अपनी तीन उंगलियों से यह drill को बंद कर लेंगे और length हमारा increase हो गया अब हमें और low pitch चाहिए और हमको lower note चाहिए तो हम इसको भी बंद कर लेंगे चार उंगलियों से बंद कर लेंगे और हमको lower चाहिए तो पांचों उंगलियों से इसको भी बंद कर लेंगे तो हमको और lower note मिलता चला जाएगा क्योंकि हमको तो पता ही है कि air column के vibration का length बढ़ाएंगे तो frequency हमारी low हो जाएगी और low frequency का मतलब हमारा pitch low हो जाएगा और pitch low हो जाएगा तो grab sound निकलेगी और grab sound का मतलब हो गया कि हमने उसकी effective length को increase किया है frequency को decrease किया तो यह भी आपको पता चल जाएगा और मालो कि आपने आपको क्या करना है कि length को कम कर दिया तो pitch increase हो जाएगी justice का बुल्टा कर लेना है कि अब यहां की उगली हटा लेनी है यहां की भी उगली हटा लेनी है यहां की भी उगली हटा लेनी है तो अब air column का length decrease करते चले गए air column का length decrease करते चले गए तो length decrease हो रहा है तो frequency increase हो जाएगी और frequency increase होने पर pitch आपको high मिलेगा जा मिलेगा? पिछ आपको high मिलेगा और pitch high मिलेगा तो आपको shrill sound मिलेगी ज्रील sound मिलेगी या हम कह सकते हैं कि acute note मिलेगा acute note मिलेगा बहुत तिबर्गती से आपको sound सवनाई पढ़ाईगी तो जैसे आप एक टेप होता है टेप वाटर होता है एसे फिर यहां पर ऐसे लगे हुए होते हैं ऐसे तो आप टेप वाटर की नीचे आप एक बाल्टे रख देते हो तो वाटर जब इसमें गिरता है तो जब एक दम तली में वाटर गिरता है न तो आपको देखो बहुत ग् साउंड सुनाई पड़ता है क्योंकि water column का length बहुत हाई रहता है water column का length हाई रहता है तो frequency low रहती है और जैसे जैसे water यहां भरता आता है भरता आता है वो sound देखो थोड़ी-थोड़ी मधूर लगने लगती है आपको जब यहां रहता है ना तो बड़ा मतलब वो sound आपको सुन जैसे जैसे water भरता है थोड़ा सा वो sound ठीक लगने लगता है तो क्या होता है कि length decrease हो रही होती है air column का और frequency increase हो रही होती है vibration of the air column तो length frequency increase हो रही होती है यानि कि grab sound से हमारा क्या बढ़ रहा होता है pitch बढ़ रहा होता है grab sound हमारा कम हो रहा होता है और seriliness हमारी बढ़ रही होत है वहाँ पर ठेकर ऐसे मैं आपको एक और एक्जामपल दे सकता हूँ जो कि एक्जामपल नमबर फोर्थ है क्या है कि बहुत इंपोर्टन्ट है इस बात को तो लिखे ही लो आप दा वाइस आफ दा वाइस आफ वाइस आफ वाइस आफ आ ओमेन ओमेन इज यूजुवली आफ आ हाईयर हाईयर पिज देन देन देट आफ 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 आ मैन अब अगर एक मान लोग के कहीं सफर कर रहे हो ना और एक सीट पर दो लोगों का है दो लोग मेल बैठे हुए हैं और तीसरा मेल खड़ा हुआ है बहले ही उसके पैर में पोलियो है. इन दोनों लोग उससे बोल दे गए गर एक बार कि भीया मुझे सीट दे दो बैठना है. तो ये दोनों लोग उसको ऐसे देखेंगे जैसे कसाई. मतलब गुसे से देखेंगे और बोलेंगे बस चले आते हैं सीट लेने के लिए और ये दोनों लोग और चोड़ा होकर बैट जाएंगे लेकिन इस बैचारे को सीट नहीं देंगे लेकिन अगर यहीं पर एक लड़की है वो और फिर वो बोल दे और डाट कर ही बोल दे कि हटो सीट दो हमको बस यह दोनों लोग क्या करेंगे ना एक ही सीट पर एड हो तुम यहाँ पर और वो बैठ जाएगी तो ऐसा मैं सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूँ ऐसा कोई extension नहीं है कि किसी लड़की या किसी का मैं insert कर रहा हूँ बस मैं यह बताना चाहरा हूँ कि आप सिर्फ समझ जाएं स्रीलनेस क्या है और grab क्या है बगद तो होता क्या है कि लड़कीों की आवाज जो होती है वो सिर्फ समझानेस क्या होती है और यह जो लड़का बोल रहा था तो उसकी आवाज क्या थी grab थी तो grab की frequency low होने की वज़़ज़ से effect इसका क्या हो जाता है कम हो जाता है effect इसका थोड़ा सा less हो जाता है लेकिन स्रील होने की वज़़ज़ से इसकी frequency high है तो इसकी frequency high होने की वज़़ज़ से इसका effect थोड़ा सा ज़्यादा होता है तो मैं यह बताने की गोसिश कर रहा हूं सिर्फ आपको की लड़कियों की आवाज थोड़ी से स्रील होती है high frequency की होती है high pitch की होती है और लड़कों की आवाज थोड़ी से low frequency की होती है और grab होती है तो these are all information about the pitch that is the second necessary important characteristic of the sound हम लोग next lecture में मिलेंगे और बात करेंगे quality बात करेंगे subjective nature of the pitch and objective nature of the frequency के उपर और इसी lecture में बात कर लेते लेकिन मुझे लग रहा है कि lecture का length ज्यादा लंबा हो गया है 35-36 minute का lecture हो गया है तो लोग लंबे lecture को देखना थोड़ा सा कम पसंद करते हैं और boring उनको लगता है क्योंकि अज़कल तो एक trend है कि बस 10 second, 5 second में ही इनफर्मेशन हमको मिल जाए हमें लंबा लेक्चर देखना ही नहीं है तो मैं next lecture में ही इस topic पर बात करूँगा जो कि subjective nature of the pitch and objective nature of the frequency है तब तक लिए थैंक्स पर वाचिंग दे वीडियो, थैंक्यू वेटा